Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझने वाले हैं। गाइस जब कभी भी आप Facebook Ads अकाउंट के ऊपर जाएंगे, जो भी आपका Facebook Ads अकाउंट है, जब कभी भी आप उसके अंदर लॉगिन करेंगे और अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आपको कैंपेन्स जो है ना अपने रन करने, क्योंकि जब कभी भी आप फेसबुक एड्स अकाउंट के ऊपर एड्स रन करने जाएंगे तो वो आपसे बोलेगा कि आप अपने कैंपेन्स को क्रिएट करो। और गाइस जैसे ही आप लोग अपने कैंपेन्स को क्रिएट करने जाएंगे, गाइस सबसे पहले जो आपको ऑप्शन मिलेगा वो गाइस इस तरीके का ऑप्शन आपके सामने होगा। आपको क्या करना है, आपको सेलेक्ट करना है अपना campaign ऑब्जेक्टिव। तो गाइज इसी चीज की बात करने वाले हैं हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर कि आखिर ये जो हमें फेसबुक मार्केटिंग में campaign Objectives दिए हुए हैं इनका मतलब क्या है, ये जो हमें अलग अलग campaign Objectives दिए हैं इनका मतलब क्या है और किस तरीके से हम लोग इसको यूज करते हैं, क्या इंपॉर्टेंस है इनकी, फेसबुक ने ये फीचर ही आखिर फेसबुक एड सिस्टम में क्यों रखा। फाइन, तो गाइस जैसे ही आप लोग न्यू कैंपेन क्रिएट करने जाओगे आपसे बोलेगा कि आप इनमें से ना कोई एक campaign ऑब्जेक्टिव को सेलेक्ट कर लो। तो गाइस यहां पर आपके पास तीन ब्रॉडर कैटेगरी है, उसके बाद उसके अंदर आपको डिफरेंट सब कैटेगरीज आप समझ सकते हो, सब कैटेगरीज देखने को मिलती हैं जो कि अपने आप में इंडिविजुअल अप्रोच है कैंपेन को सेटअप करने की। अभी हम लोग इसको डिस्कस करेंगे तो और आपको क्लियरिटी होगी। तो गाइस जैसे ही आप अपने campaign ऑब्जेक्टिव को सेलेक्ट करने जाओगे वो आपसे सबसे पहले पूछेगा कि अगर आप अवेयरनेस से रिलेटेड कैंपेन्स क्रिएट करना चाहते हैं तो वो आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप कंसिडरेशन से रिलेटेड कैंपेन्स क्रिएट करना चाहते हैं तो आपके पास वो ऑप्शन है, यहां पर देख सकते हैं आप सिक्स टाइप के डिफरेंट कैंपेन्स आप यहां पर क्रिएट कर सकते हैं। मैं मार्क करता हुआ चल रहा हूं, ठीक है। और अगर आपको कन्वर्जन चाहिए तो आप तीन टाइप के कैंपेन्स ना कन्वर्जन से रिलेटेड आप क्रिएट कर सकते हैं। अब आप बोलोगे कि भाई सबसे अच्छी चीज तो यही है कि हम कन्वर्जन्स लेकर आ जाएं, हम कन्वर्जन बेस्ड कैंपेन चलाएं, क्योंकि या तो आपका ऑब्जेक्टिव होगा सेल लाना, या तो आपका ऑब्जेक्टिव होगा अगर आपकी कोई सर्विस है उसको बेचना, ठीक है, सर्विस को सेल करना। आपका यहां पर सेल मैंने इसलिए लिया, हो सकता है आपकी ई कॉमर्स वेबसाइट हो, ठीक है, फिजिकल प्रोडक्ट्स हो, उनको आप बेचना चाहते हो, या आप चाहते हो कुछ ब्रांड प्रमोट करना तो वो आप यहां से कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको लीड जनरेट करनी है तो वो आप कर सकते हो। तो एक तरीके से यही आपके लिए कन्वर्जेंस हुए, है ना। तो आप कहोगे कि सबसे अच्छा फिर तो campaign ऑब्जेक्टिव यही है, सीधे हम जाएं और कन्वर्जन वाले हमारे जो campaign ऑब्जेक्टिव है उसको हम लोग सेलेक्ट कर लें और उसके बेसिस पे हम लोग यहां से एड्स रन करना शुरू कर दें। तो गाइज अगर सबको कन्वर्जन ही चाहिए, ठीक है, और कन्वर्जन का ऑप्शन यहां पर है कि आप ये वाला campaign ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करके ज्यादा ज्यादा कन्वर्जन ला सकते हो, तो फिर इनका क्या मतलब है? तो ऐसा तो है नहीं कि फेसबुक ने बिना मतलब इन सारी चीजों को आपको दे रखा है। गाइस इसको ठीक तरीके से समझने के लिए ना आपको एक यूजर की जर्नी समझनी होगी। मैं कुछ एग्जांपल लेकर चलता हूं गाइस। जब कभी हम लोग मार्केटिंग Objectives की बात करते हैं, राइट, जब कभी भी हम लोग मार्केटिंग Objectives की बात करेंगे गाइस, या हम अपने मार्केटिंग गोल्स की बात करेंगे, यहां पर अगर हम लोग गोल्स की बात करें, बहुत ध्यान से समझना इस कॉन्सेप्ट को, बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी यहीं से, और आपको एक्चुअली समझ में आएगा कि केवल और केवल ना टूल ही सब कुछ नहीं होता है। कभी-कभी हम लोगों को ऐसी Strategies बनानी पड़ती है जहां पर टूल से ज्यादा इंपॉर्टेंस स्ट्रैटेजी की हो जाती है, अप्रोच की हो जाती है कि आपको कोई प्रोडक्ट अगर बेचना है तो किस तरीके से बेचना है, बाद में ये चीजें आती हैं कि फेसबुक ऐड यूज करना है या गूगल ऐड यूज करना है या कौन सा प्लेटफॉर्म यूज करना है, ऑर्गेनिक हमें जाना है, बट उससे पहले ना हमें स्ट्रैटेजी डिवाइस करनी होती है। तो ये सारी चीजें अभी आपके दिमाग में बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएंगी। तो गाइस हमारे पास सबसे पहले क्या होते हैं, मार्केटिंग Objectives या गोल होते हैं, और ये भी गाइस दो तरीके के होते हैं, दो तरीके के। एक होता है हमारा लॉन्ग टर्म गोल, ठीक है, ये मैं बता रहा हूं आपको किसी एजेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप समझ सकते हैं या बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ सकते हैं कि मेरा अगर कोई बिजनेस, लेट से मेरा बिजनेस है इस पेन को सेल करने का, तो मेरे अपने कुछ लॉन्ग टर्म गोल्स होंगे, है कि नहीं, कुछ मार्केटिंग लॉन्ग टर्म गोल्स होंगे और कुछ हमारे शॉर्ट टर्म गोल्स होते हैं, शॉर्ट टर्म गोल्स, ठीक है। लॉन्ग टर्म गोल्स का मतलब जो हमारे अल्टीमेट गोल्स हैं, हम आ, अपने पेन की सेल को दो साल में, टू इयर्स में, थ्री इयर्स में, फोर इयर्स में, इनमें हम कहां पर देख रहे हैं अपने पेन, पेन की इस सेल को, those things comes under long term goals. वहीं पर अगर हम शॉर्ट टर्म गोल्स की बात करें तो उसका मतलब यह है कि भाई हमारा जो नेक्स्ट थ्री मंथ्स का प्लान है ना वो क्या है। तो गाइस प्लान तो हमें बनाना पड़ेगा ना, बाद की बात है ये कि ये कौन सा ऑब्जेक्टिव हम लोग यहां पर सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि कौन सा मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव हमारे किस टाइप के गोल के लिए फिट बैठ रहा है। बात समझ में आ रही है, कौन सा मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव हमारे किस टाइप के गोल के लिए फिट बैठ रहा है जो हम अचीव करना चाहते हैं, उसके हिसाब से हम लोग यहां पर गोल्स जो है वो सेलेक्ट करते हैं। तो गाइस ऐसा नहीं कि सभी को कन्वर्जन चाहिए, इसका मतलब ये नहीं होता है कि सीधे सीधे वो कन्वर्जन्स ही रन करने लगे। गाइस ये जो हमारे campaign Objectives हैं यहां पर जो हमें दिए हुए हैं, ये दो चीजों पर डिपेंड करते हैं, दो चीजों पर। एक तो डेटा पे, मतलब फेसबुक के अंदर जो डेटा, अगर आप मेरी Google Ads की सीरीज को फॉलो कर रहे होंगे तो वहां पर भी आपको मैंने ये बार बार बताया कि जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, जितने भी ये रियल टाइम बिडिंग वाले प्लेटफॉर्म्स हैं, जितने भी ये एड्स वाले प्लेटफॉर्म आप देखते हो ना, ये सारे के सारे ना डेटा बेस्ड प्लेटफॉर्म है। अगर इनके अकाउंट के अंदर डेटा होगी तो ये और भी बेहतर तरीके से परफॉर्म करेंगे। तो गाइस campaign ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करते वक्त हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि हमारे अकाउंट में डेटा है या नहीं है, ठीक है, और हमारा अल्टीमेट जो गोल है वो क्या है। गाइस अगर आप कुछ चाहते कुछ और हो और आपने यहां पर campaign ऑब्जेक्टिव कुछ और सेलेक्ट कर लिया तो सारा खेल बिगड़ जाएगा। जैसे मान के चलते हैं कि आपका ऑब्जेक्टिव है या आपने इन गोल से ड्राइव किया, यहां पर आपने एक शॉर्ट टर्म गोल रखा थ्री मंथ्स का कि मुझे ना एक लाख विजिटर्स जो है ना अपनी वेबसाइट के ऊपर चाहिए। गाइस ये हो सकता है कि नहीं हो सकता है? ये शॉर्ट टर्म गोल हो सकता है क्योंकि आपने प्रेडिक्शन करी कि अगर एक लाख विजिटर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर आ जाते हैं ना तो हम पांच हजार पेन, जो हम एग्जाम्पल ले रहे थे, पेन हम सेल कर सकते हैं। गाइस ऐसा हो सकता है आपकी मार्केटिंग टीम ने कुछ प्रेडिक्शन करी हो, पुरानी डेटा से प्रेडिक्शन करी हो, तो अब नेक्स्ट तीन महीने की जो हमारा टारगेट है ना वो हंड्रेड के विजिटर्स का है। अगर गाइस हमारा हंड्रेड के विजिटर्स का टारगेट है तो यहां पर अगर आप देखो तो आप कौन सा वाला ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करोगे। देखो ये ट्रैफिक का एक ऑब्जेक्टिव दिख रहा है हमें। इस ट्रैफिक के ऑब्जेक्टिव का क्या काम होता है? इसका काम होता है कि हमें हमारी वेबसाइट के ऊपर ज्यादा ज्यादा ट्रैफिक या विजिटर्स लाने में ये वाला ऑब्जेक्टिव हमारी हेल्प करता है। तो उस पर्टिकुलर केस में अगर हम ब्रांड अवेयरनेस सेलेक्ट कर लें, रीच सेलेक्ट कर लें, मैसेजेस हम सेलेक्ट कर लें, तो इसके साथ ये अलाइन नहीं हो रहा है ना। तो कहने का मतलब यहां पर मैंने थोड़ा सा ब्रॉडर एग्जांपल ले लिया, थोड़ी सी बड़ी कंपनी को सोच के मैंने एग्जांपल ले लिया ताकि आपको अच्छे तरीके से चीजें समझ में आ जाए। तो ये शॉर्ट टर्म गोल हो गया कि तीन महीने में हमें ना एक लाख विजिटर्स चाहिए और उसका प्रेडिक्शन है कि पांच हजार पेन की सेल हो जाएगी। तो इस तरीके से ये एक शॉर्ट टर्म गोल हो गया। दूसरा कुछ और भी हमारे साथ शॉर्ट टर्म गोल्स हो सकते हैं कि जैसे हमें लीड जनरेट करनी है तो हमें लीड जनरेशन कैंपेन्स रन करने पड़ेंगे, है ना। हमें चाहिए फाइव थाउजेंड लीड्स, ठीक है, हमें ये लीड्स चाहिए, वो इस बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, मतलब किसी दूसरे शॉर्ट टर्म गोल के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज हो सकती है। तो कहने का मतलब कि हम चाहते क्या हैं उसके बाद हम यहां पर आएंगे, ठीक है, हम क्या चाहते हैं और हमारे एड अकाउंट के अंदर डेटा क्या है। हम गाइस चाहते तो हैं कि ये जो हमारा कन्वर्जन है, जो हमारा कन्वर्जन है, जो हमारा परचेज इवेंट है, जो हमारा प्रोडक्ट सेल होता है तो परचेज इवेंट जो फायर होता है हमारा, तो हम चाहते तो हैं हमारी ज्यादा ज्यादा परचेज हो, हमारे ज्यादा ज्यादा कन्वर्जन आए, क्योंकि purchase is a conversion for us. लेकिन पहले से कोई परचेज हुई नहीं है। तो अगर पहले से कोई परचेज नहीं हुई है, अकाउंट में डेटा नहीं, और आप बोल रहे हो फेसबुक से कि मेरे को ज्यादा ज्यादा सेल ला कर दो, मेरे को ज्यादा ज्यादा कन्वर्जन ला कर दो, गाइस अगर डेटा नहीं है कहां से फेसबुक ला कर दे देगा? फिर आप फेसबुक को उल्टा सीधा बोलोगे देखो फेसबुक परफॉर्म नहीं कर रहा है, है ना। तो एक और चीज हमें ध्यान रखनी है गाइस, फेसबुक पहले मतलब ये बात तो बिल्कुल गांठ मान लेनी है अपने को कि फेसबुक ना ह्यूमन नहीं है, ठीक है। आप अगर ये सोचो कि फेसबुक इंसानों की तरह बिहेव करे, आपकी हर चीज को समझ जाए, ऐसा नहीं है। Facebook is driven by algorithms. इस बात को आपको समझना पड़ेगा। अगर आप इस बात को जितनी जल्दी समझ जाओगे ना, उतनी बेहतर तरीके से आप Facebook Ads को एज अ प्लेटफॉर्म यूज कर सकते हो। आपको ये नहीं समझना है कि फेसबुक जो है ना वो इंसान की तरह सोच सकता है, ठीक है। फेसबुक ना हर चीज बिल्कुल सही सोचेगा। गाइस जो फेसबुक को डेटा फीड हो रही है ना, उससे वो प्रेडिक्शन करता है। It's algorithm driven, it's machine driven, ठीक है, मशीन ड्रिवन है फेसबुक। तो डेटा अगर सही होगी ना तो रिजल्ट्स भी सही आएंगे। तो इस चीज को भी हमें स्टार्टिंग से इस चीज का हमें ध्यान रखना है। तो गाइस जब कभी भी आप लोग फेसबुक के ऊपर कैंपेन रन करने पहली बार जाओगे, आप देखोगे आपको इस टाइप के तीन ऑब्जेक्टिव्स दिखाई देंगे। अब अगर आप स्टार्टिंग में ये सोच रहे हो कि मैं कौन सा ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करूं, तो जो मैंने यहां पर अगर आपको कहानी बताई है ये वाली कि हमारा जो एग्जैक्ट गोल है अभी का वो क्या है, तो गाइज अगर हमारा गोल ना विजिटर ज्यादा ज्यादा लाने का है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, तो आप क्या करोगे, सिंपली आप ट्रैफिक ऑब्जेक्टिव के ऊपर चले जाओगे, क्योंकि यहां पर अब इस वाले फेज में, ठीक है, जब हम ये campaign objective सेलेक्ट करते हैं तो यहां पर जो फेसबुक का एल्गोरिदम है या जो फेसबुक की मशीन लर्निंग सिस्टम है या एआई बेस्ड सिस्टम है, वो गाइस इस टाइप के लोगों को मेरा ऐड दिखाने की कोशिश करेगा जिनके चांसेस ज्यादा हैं कि वो जो भी मैंने ऐड में लिंक मेंशन किया है उस लिंक के ऊपर या जो भी मेरा कॉल टू एक्शन बटन है उस कॉल टू एक्शन बटन के ऊपर क्लिक करके वो हमारी वेबसाइट के ऊपर जाए। अब आप बोलोगे कि सर फेसबुक को कैसे पता? फेसबुक बहुत ज्ञानी हो गया लग रहा है, फेसबुक को सब कुछ पता है। फेसबुक को ये कैसे पता कि ये एक्स बंदा ना, ये एक्स बंदा जो है इस इसको ऐड दिखाओ, ये क्लिक करके जाएगा। गाइस फेसबुक को ये तो पता है ना कि इस बंदे ने पहले ना, इससे पहले जो कुछ इसको एड्स दिखाए गए Digital Marketing से रिलेटेड, अगर मैं भी Digital Marketing से रिलेटेड ऐड रन कर रहा हूं तो इसने ना लगभग 60% एड्स के ऊपर क्लिक करके उनकी वेबसाइट के ऊपर विजिट किया। क्या समझ रहे हो? 60% एड्स के ऊपर क्लिक करके उनकी वेबसाइट पे विजिट किया। तो अगर ये डेटा फेसबुक के पास है तो क्या इसके बेसिस पे वो प्रेडिक्शन नहीं कर सकता कि इस बंदे के चांसेस ज्यादा है? एक दूसरा बंदा ही मान लेते हैं, यहां पर एक कैंडिडेट 2 है, ये कैंडिडेट 1 था, ये कैंडिडेट 2 है। इस कैंडिडेट का रिकॉर्ड कह रहा है कि केवल 20% ना क्लिक्स करता है और उसके बाद वेबसाइट विजिट्स करता है। तो अब आप खुद मेरे को बताओ कि फेसबुक का जो आर्टिफिशियल सिस्टम है या फेसबुक का जो मशीन ड्रिवन सिस्टम है, एल्गोरिथम ड्रिवन सिस्टम है, वो क्या करेगा भाई? वो इसको ऐड दिखाने के लिए जो है जद्दोजहद कहेगा या इसको ऐड दिखाने के लिए वो ट्राई करेगा? वो फेसबुक के सिस्टम की मैं एक्चुअली बात कर रहा हूं। तो गाइस सीधी सी बात है, वो इसको ऐड दिखाने के लिए ना जो है अपनी बिड वगैरह जो भी इंटरनली उसको जो है सेट करनी है वो सेट करेगा और इस वाले कैंडिडेट को आपको ऐड दिखाएगा। हो सकता है ये दिखने के बाद हो सकता है वो क्लिक ना करे, उसकी अपनी अलग चीजें हैं। हमारा हो सकता है जो ऐड कॉपी है ना, ऐड कॉपी वो उतनी इंप्रेसिव ना हो, ठीक है, हो सकता है हमारा सीटीए बटन उतना अच्छा ना हो, ठीक है, तो उसने नहीं क्लिक किया, ये बिल्कुल हो सकता है। बट इस वाले ऑब्जेक्टिव ने तो वो वाले हिसाब से ही ना काम किया ना, उस एल्गोरिदम को उसी तरीके से काम करने के लिए इसने इनिशिएट किया, ठीक है, एल्गोरिदम ने भी उसी तरीके से काम किया। तो गाइस यहां पर जो हमारे पास ऑब्जेक्टिव्स होते हैं हमें इनको बहुत ही ज्यादा सीरियसली समझना है। गाइस अगर हमने अपना मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव गलत सेलेक्ट कर लिया यहां पर तो बहुत सारी चीजें गड़बड़ हो सकती है। जैसे यहां से फिर से हम लोग आते हैं, कुछ और डिस्कशन करते हैं, मजेदार discussion. Guys long term goals की हमने बात करी। जब ये आप 2 साल का प्लान बना रहे हो कि 2 साल में मुझे कुछ प्रोजेक्शन करना है, 2 इयर्स का मान लेते हैं ये आपका प्लान है, ठीक है, 2 इयर्स का अगर आपका ये प्लान है तो गाइस क्या बस एक ही प्लान के ऊपर चलोगे? ये 2 साल को आप तो डिवाइड करोगे, है ना। इस दो, इन 2 सालों की अगर हम बात करें तो इनमें गाइस 24 मंथ्स है, ठीक है, 24 मंथ्स है। अगर इसको भी डिवाइड करोगे ना तो हर मंथ का ना ईच एंड एवरी मंथ की आप स्ट्रैटेजी बना सकते हो। तो आप किसी मंथ की तुमने स्ट्रैटेजी बनाई, मान लेते हैं लीड जनरेट करने की, तो भाई कौन सा कैंपेन सेलेक्ट करोगे आप? ये वाला कैंपेन आप सेलेक्ट करोगे लीड जनरेशन का। तो कहने का मतलब ये थोड़ा सा मैंने ब्रॉड एग्जांपल ले लिया, हो सकता है आप बोलो कि सर डेढ़ दो साल तक कौन इंतजार करता है, क्लाइंट तो हमारे पास आता है, कहता है कल से हमें ऐड जो है रन करना और कल से मेरे को रिजल्ट आने चाहिए। बिल्कुल सही बात है, उसका भी थोड़ा सा डिस्कशन हम लोग कर लेते हैं कि अगर आपके पास क्लाइंट आता है और बोलता है हमें नेक्स्ट डे से ना रिजल्ट चाहिए, तब भी आपको प्लानिंग तो करनी ही पड़ेगी, आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी। किस टाइप की प्लानिंग? जैसे आप उसे बोलोगे कि ये हमारे कुछ क्रिएटिव्स हैं, ठीक है, इनको हम दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग कोल्ड ऑडियंस को दिखाएंगे। अब आपने देखा, कहा कि भाई देखो इनका कुछ बजट है, इनका बजट है लेट से एक हज़ार रुपये पर डे। तो आपने प्रेडिक्ट किया कि एक हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से ना हमारी इतनी रीच हो सकती है। इस रीच के हिसाब से अगर हम वेबसाइट ट्रैफिक लाने की कोशिश करें तो मान लेते हैं, मान लेते हैं कि हम तीन सौ से चार सौ का ट्रैफिक ना पर डे ला सकते हैं। तीन सौ से चार सौ का ट्रैफिक जो है हम पर डे ला सकते हैं। अब यहां से अगर हम कुछ मैथमेटिक्स निकालना चाहें कि हमारा जो कन्वर्जन परसेंटेज है वो कितना होगा, तो कुछ तो हम निकाल सकते हैं, है ना, कुछ तो निकाल सकते हैं। फिर हम क्या बोलेंगे कि इस पर्टिकुलर ऐड को ना हम दस दिन रन करेंगे, यहां पर हम उड़ा देंगे दस हजार रुपए, और दस हजार रुपए उड़ा देने से हमारे जो विजिटर्स हैं वो कितने हो जाएंगे, अगर इसी प्रपोर्शन में वो बढ़ रहे हैं तो हम मान लेंगे यहां पर कि इनको भी दस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, है ना। थोड़ी सी गणित यहां पर ज्यादा चल रही है इस वक्त, बट कोई बात नहीं, थोड़ा सा अगर मजेदार तरीके समझना है, कॉन्सेप्ट को समझना है कि एक्चुअली बड़ी कंपनीज में या एजेंसीज में हम प्लानिंग किस तरह, हम इसी तरीके से प्लानिंग करते हैं कि भाई इसका हजार रुपए का बजट है, दस हजार रुपए का अगर इसका बजट होगा और इतनी रीच मुझे, मान लेते हैं मैंने टेस्ट कैंपेन भी चला कर देख लिया, ठीक है, टेस्ट कैंपेन भी मैंने चला कर देख लिया, तो मुझे लगा कि इतनी रीच आ रही है तो इतनी रीच आएगी। अब इसका परसेंटेज देख लेंगे कन्वर्जन का, तो एक बात की तो हम श्योरिटी हो सकती है हमें, है ना, या हम डिस्कशन से निकाल सकते हैं कि कितने हमें कन्वर्जन आएंगे। तो एक बार तो हम बोल सकते हैं कि देखो भैया दस दिन तक हमने चलाया ना, तीन से चार हजार विजिटर्स आए हमारे पास। अब हम इन विजिटर्स को ना थोड़ा सा और बड़ा करना चाहते हैं, हम इनको क्या करते हैं, हम इनको एक महीने के लिए चलाते हैं, तीन से और गुणा कर देते हैं, तो ये नौ से बारह हजार हो जाएगा। अब गाइस नौ से बारह हजार विजिटर अगर हमारी वेबसाइट के ऊपर एक मंथ में आए हैं तो यहां से हमें अच्छे कन्वर्जन मिल जाएंगे और रीमार्केटिंग की भी हमारे पास ऑडियंस आ जाएगी। अब फिर से समझो, अब आ जाते हैं यहां कैंपेन पे। अभी इतनी जो मैंने कहानी यहां पर लिखी बड़ी मेहनत से, ठीक है, व्हाइट बोर्ड के ऊपर। अब इसमें क्या है, हमने ये प्रेडिक्ट कर लिया कि इतने जो विजिटर्स हैं वो आ सकते हैं या आए होंगे, ये भी मान लो अगर नौ हज़ार से बारह हज़ार विजिटर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर आए तो सबके सब तो कन्वर्ट हो नहीं गए होंगे। तो यहां पर देखो स्कोप कितना बन रहा है। अब जब ये विजिटर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर आए होंगे तो कुछ लोग हमारी वेबसाइट के लेट से सर्विस वाले पेज पे गए, कुछ हमारी वेबसाइट के लेट से थैंक यू वाले पेज के ऊपर गए, कुछ जो है हमारी वेबसाइट के ऊपर दस मिनट का टाइम उन्होंने बिताया है, टेन मिनट्स टाइम, ठीक है, कुछ लोग कन्वर्ट हो गए हैं, ठीक है। तो जो लोग कन्वर्ट हो चुके हैं उनकी बना लेंगे लुक अलाइक ऑडियंस, कि इनके जैसे हमें और ज्यादा बंदे चाहिए, तो इनकी हम लुक अलाइक ऑडियंस क्रिएशन वगैरह फिर भी बात होगी। मैं मोटा मोटे तौर पे बता रहा हूं क्योंकि हो सकता है कोई थोड़ा सा एक्सपीरियंस बंदा अगर इस पर्टिकुलर वीडियो को देख रहा है तो उसको भी मजा आना चाहिए, ठीक है। दस मिनट का जिन्होंने टाइम बिताया हमारी वेबसाइट के ऊपर लेकिन कन्वर्जन नहीं किया, गाइस ये सारी डेटा हमको मिल जाएगी अगर हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही पिक्सल ना अपनी वेबसाइट के ऊपर लगा रखा है, ठीक है। तो ये सारी डेटा हमको मिलती जाएगी। अब इन लोगों को क्या करना है, इस ऑडियंस को ऐड दिखाना है, कौन सा वाला, कन्वर्जन वाला। अब इस पर्टिकुलर ऑडियंस को जब हम ऐड दिखाएंगे तब हम जाकर गूगल से बोलेंगे देखो इनको हम ज्यादा ज्यादा कन्वर्जन्स करवाना चाहते हैं। बात को समझ में आ रही है कि एक बड़े गोल को अचीव करने के लिए हमें मल्टीपल कैंपेन्स का सहारा लेना पड़ सकता है। मतलब एक बड़े हमारा जो गोल है, अल्टीमेट गोल है कि हम चाहते क्या है, हम क्या अचीव करना चाहते हैं, ठीक है, धंधा लाना चाहते हैं, बिजनेस लाना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं, लीड ज्यादा ज्यादा लाना चाहते हैं, उसके लिए हमारे पास ऐसे ऑप्शंस होते हैं कि हम केवल ऐसा नहीं कि एक ही जो हमारा गोल है उसी के ऊपर रिलाई करेंगे। वेबसाइट ट्रैफिक से अगर हमने शुरुआत करी तो इसका मतलब ये नहीं है कि छह महीने तक वेबसाइट ट्रैफिक ही चलता रहेगा, जरूरत पड़ेगी जब आपको कन्वर्जन बेस्ड जो कैंपेन्स हैं वो भी चलाने पड़ेंगे। तो अभी समझ में आ रहा है ना कितने ध्यान से फेसबुक ने इन सारी चीजों को डिवाइड किया। अब आप क्या करते हो, आपको चाहिए ट्रिक, है ना, आपको चाहिए ट्रिक कि कोई बता दे कि कन्वर्जन कैंपेन चला दो इतने रुपए पे इतने टाइम के लिए धड़ाधड़ लीड्स आनी शुरू हो जाएंगे। हो सकता है आ जाए, ठीक है, अंधी तुक्का हर जगह लग जाता है, तुक्का लग जाते हैं कभी-कभी, हो सकता है लीड्स आने लगे, but this is actually not the way Facebook is designed. ठीक है, फेसबुक का जो एल्गोरिथम बना हुआ है वो इस बेसिस पे नहीं बना हुआ है। हो सकता है आपको थोड़े टाइम के लिए रिजल्ट्स आ जाएं, बट फेसबुक का जो एल्गोरिथम बना हुआ है इस बेसिस पे बना हुआ है कि आप धीरे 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 उनके सिस्टम में डेटा बिल्ड करोगे और जितनी ज्यादा आप डेटा बिल्ड करते जाओगे उतने बेहतर आपको रिजल्ट्स मिलते जाएंगे। और आपका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है उसके हिसाब से जो आपके शॉर्ट टर्म गोल्स हैं उनके हिसाब से आप जो भी यहां पर गिवन कैंपेन्स हैं वो आप रन कर सकते हैं। लेट से आपने कहा कि नहीं नहीं मुझे ना तो ट्रैफिक चाहिए, ना तो मुझे एंगेजमेंट चाहिए, ना तो मुझे कन्वर्जन चाहिए, ये भी हो सकता है। आप बोल रहे हो मेरे को तो केवल ये चाहिए कि भाई मेरी एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है, मेरा एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है, मैं ये चाहता हूं कि आसपास ना तीन किलोमीटर की रेंज में, तीन से पांच किलोमीटर की रेंज में एक बार ना मेरे को ज्यादा से ज्यादा रीच मिल जाए, मतलब मेरा ऐड ना मैक्सिमम लोगों के सामने से निकल जाए। क्या ये रिक्वायरमेंट नहीं हो सकती हमारी? ये भी रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो उस पर्टिकुलर केस में आप जाओगे क्या कन्वर्जन ऐड के लिए? नहीं जाओगे। है सुपर हिट एड्स हैं बट थोड़ी ना जाएंगे यहां पर। क्यों नहीं जाएंगे? या सुपर हिट ऑब्जेक्टिव है, क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि ये मैच नहीं करता है, जो अभी हमारी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से नहीं मैच करता है, नहीं जाएंगे, है ना। बहुत ही बेसिक सी चीज समझ में आने वाली चीज है। किसके साथ जाएंगे? रीच के साथ जाएंगे। तो ये सब चीजें जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ये क्यों? क्योंकि ये दिखने में बहुत छोटा है, हम with in fraction of second ना आगे बढ़ जाते हैं। जब हम लोग कैंपेन बनाने जाते हैं ना तो आप लोग भी क्या करते होगे, गए फटाक से क्या सेलेक्ट करना है, सर ने क्या बताया, ट्रैफिक सेलेक्ट कर लो, ठीक है, कहीं से ट्रिक पता चल गई, ट्रैफिक सेलेक्ट कर लो, कन्वर्जन सेलेक्ट कर लो, या किसी ने बता दिया आपको कन्वर्जन डिफाइन कर दो, कन्वर्जन सेलेक्ट कर लो, ठीक है, कन्वर्जन डिफाइन कर देंगे, कन्वर्जन सेलेक्ट कर देंगे। कन्वर्जन का मतलब क्या है? अगर फेसबुक का डॉक्यूमेंटेशन भी आप ठीक से पढ़ोगे जाकर तो कन्वर्जन का मतलब क्या बताएगा वो आपको, कि आपका ऐड उन लोगों को फेसबुक दिखाने की कोशिश करेगा जिनके चांसेस ज्यादा हैं कन्वर्जन करने के। फेसबुक को कैसे पता चलेगा कि ये इन इतने बंदे हैं, इनके चांसेस ज़्यादा हैं कि वो आपका जो थैंक यू पेज है उसके ऊपर विजिट करें। गाइस जो लोग पहले थैंक यू पेज विजिट कर चुके हैं, जैसे ये कुछ सेट ऑफ लोग हैं जो पहले थैंक यू पेज आपके विजिट कर चुके हैं, इनकी इंफॉर्मेशन फेसबुक के पास है, ठीक है, इनकी इंफॉर्मेशन फेसबुक के पास है इन बंदों की, ठीक है, तो इनके जैसे वो बंदे ढूंढ लेगा यहां पर। अब ये इंफॉर्मेशन है नहीं, तो हो सकता है, फिर से तुक्के की बात है कि हो सकता है अंधी में <laughs> है ना आपके दो चार कन्वर्जन आ जाए, but it is not the right way. अगर डेटा बिल्ट हो गई, जो ऑलरेडी कन्वर्जन्स अगर आ चुके हैं, उसके बाद अगर आप कन्वर्जन कैंपेन रन करते हो, देयर आर हाई चांसेस कि आपको कन्वर्जन्स मिले, हाई चांसेस हैं। बिना डेटा के भी अगर आप कन्वर्जन कैंपेन रन करते हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि कन्वर्जन कैंपेन नहीं रन होगा, कन्वर्जन कैंपेन रन होगा, रिजल्ट भी आ सकते हैं। But this is not the way Facebook system is designed. Facebook इसलिए नहीं बनाया गया, कन्वर्जन का ऑप्शन इसलिए आपको नहीं दिया गया। बाकी जैसे अगर हमारे पास ई कॉमर्स वेबसाइट है तो हम आ, जो है हमारे पास ये जो कैटलॉग सेल का ऑप्शन है इसके साथ जाएंगे। अगर हमारे पास ई कॉमर्स वेबसाइट है, देखो मेरे से भी गलती होती है, लिखना ई कॉमर्स है, लिख रहा हूं कैटलॉग सेल्स, ठीक है। तो क्लियरिटी हो रही है ना कि इन campaign Objectives का ना मतलब क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यह समझना है कि एक्चुअली हम अचीव क्या करना चाहते हैं, क्या वो हमारे अल्टीमेट गोल का कुछ पार्ट है, हमने पहले से स्ट्रैटेजी बनाई है या नहीं बनाई। देखो ऐसी चीजें आएंगी, अगर आप शुरुआत कर रहे हो, स्टार्टिंग कर रहे हो, तो हो सकता है कि स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी का मतलब ही ना पड़े आपको, ठीक है। क्लाइंट बोल रहा है छोटा सा बजट है, आपको अपने बिजनेस के लिए रन करना है, कहां आप बड़ी लंबी चौड़ी स्ट्रैटेजी बनाने जाओगे, ठीक है। जो मैंने यहां पर लिखा हुआ था, ठीक है, ये लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी नहीं है, एग्जिस्ट ही नहीं करता है, मान लेते हैं, सिचुएशन ही नहीं है, ऐसा सिनेरियो ही नहीं है, है ना। हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, रियलिटी है, नहीं हो सकता है जरूरत पड़े इसकी, लेकिन अगर इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, इसकी भी जरूरत ना पड़े, ऐसा तो नहीं हो सकता। क्या आप फेसबुक के ऊपर इसलिए एड रन करते हो, चलो देखेंगे कैसा परफॉर्म करता है फेसबुक एड, क्या आप ये सोच के जाते हो फेसबुक के ऊपर, ठीक है चलो चला के देखते हैं, क्या पता रिजल्ट आ जाए। अगर ये कर रहे हो तो, तो टोटली गलत कर रहे हो। पहले लिख लो कि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है ना क्या है। हाँ मेरी वेबसाइट जो है ना वो रेडी है अगर, तो चलो एक बार ना वेबसाइट पे ट्रैफिक भेजते हैं। कुछ तो सोचा आपने कि एक बार ना वेबसाइट पे ट्रैफिक भेजते हैं, तुरंत दिमाग में आ गया ट्रैफिक कैंपेन चलाएंगे। आपने कहा नहीं नहीं वेबसाइट पे ट्रैफिक तो हम भेजेंगे ही, लेकिन साथ ही में हमें लीड्स भी चाहिए। तुरंत आ गया लीड जनरेशन कैंपेन हम रन कर सकते हैं। हमारे पास वेबसाइट नहीं है, ये भी सिनेरियो होगा, वेबसाइट नहीं भी होगी तो हम क्या बोलेंगे, लीड जनरेशन कैंपेन हम रन कर लेंगे। वहां पर अगर हमारे पास वेबसाइट नहीं भी है तब भी हमारा काम चल जाएगा। यूआरएल के नाम पे हमें केवल प्राइवेसी पॉलिसी का यूआरएल चाहिए। तो जिस चीज को आप इतना हल्के में समझ रहे हो, क्या ये उतनी हल्की चीज है? मैं घंटों इस पे बात कर सकता हूं कि वास्तव में अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट आपको अवेयरनेस, कंसिडरेशन और कन्वर्जन में से चीजें सेलेक्ट करनी पड़ती हैं। हम घंटों इस चीज के ऊपर डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको देखना है कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है और उसके हिसाब से कौन सा ना कैंपेन ऑब्जेक्टिव मीट करता है। गाइस, रिजल्ट किसी भी तरीके से ले आना is not the right thing, किसी भी तरीके से ले आना ये राइट थिंग नहीं है, क्योंकि जब आप स्केल करने जाओगे ना फिर आपको प्रॉब्लम होगी। देखो, छोटे अगर आप बिजनेसेस रन करो तो, तो फेसबुक आपको पोस्ट बूस्ट करने का भी ऑप्शन देता है, वहां से भी आपका काम चल जाएगा। क्यों आप इतना मेहनत कर रहे हो यहां पर जो है ना एड्स मैनेजर के अंदर काम करने के लिए, ठीक है, तो वो तो वहां से भी काम चल जाएगा। 100 200 500 रुपए का बजट लगा के कुछ टेस्ट करना है तो कहीं से भी काम चलेगा। लेकिन अगर आप किसी एक बड़ी एजेंसी का पार्ट हैं, अगर आप किसी बड़ी कंपनी का पार्ट हैं, अगर आपका बिजनेस बड़ा है, उसको आप दिन पर दिन ग्रो करते रहना चाहते हैं, तो ये रातों रात नहीं होगा, पहले कैंपेन में नहीं होगा, आपको मल्टीपल कैंपेन्स रन करने पड़ेंगे, हर कैंपेन का ऑब्जेक्टिव अलग होगा। इसलिए आपको यहां पर फेसबुक ने अलग अलग मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव दे रखे हैं। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको समझ में आया होगा, मजा भी आया होगा। अगर ऐसे वीडियो आपको और चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, नोटिफिकेशन के आइकॉन को दबा दे ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करने पाए। दोस्तों अभी तो ये शुरुआत है, अभी तो बहुत ही कम वीडियोस आए, हम लोग जल्दी ही भरने वाले हैं इस चैनल को बहुत सारे Digital Marketing के प्रीमियम वीडियोस के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.